मुझे नहीं पता है कि कौन क्या कह रहा है लेकिन सम्विदान ये कहता है सम्विदान ये बड़ी कोड़े हैं जो लोग आर्थे कुछ से समाजी के दूसे पिशड़े हुए हैं उन्हें विशे सरसर मिलना चाहिए और एक स्व पिस के आवादी में अपसु सरकार के बास भी है अपना इसाब किताब कोन कितनी जाती का है जब तमिलना डू में 50% से ज़्या आरख्षिन हो सकता है या दूसे पृद्धिसों में ज़्यादे हो सकता है तो हम तो सरकार से कहते हैं, हम किसी को नाराज नहीं करना चाहते हैं, ना किसी जाती को नाराज नहीं करना चाहते हैं, हम तो कहते हैं कि जिसकी जितनी जाती की आवादी के हिसाब से, अगर आप देना चाहते हो तो दे दो, क्यों किसी का आरक्षट स्कीम से हो जो जितना आव उसे परिशला आगास वजाएक चुछा पारिवास पराइबार करणिये पिला था हूए उसे किरह वर्श। ये ये फैज़ाबाद के लोग और जनके वे कार्कम जा रहा हूं वो परिवास उसे जुड़ा हुए उसे जुड़ा हूए डियाए जिनके कारकम में जारा हूँ वो सुतना सिनानी भी है और हर वर्स इसी तारीक को कारकम करना है उससे कई वर्सों से कारकम चाहते थे लेगे नभी सरकार नहीं है हम भी थोड़ा खाली है जब खाली नहीं थे समय नहीं दे पाई इसलिए नौ तारीक को आपके वैसा गंबाद और अमेकर नगर का कारकम है और तीस अगस्त को कार्गिल शेहीद के नाम पर आजमगड़ में कारकम होता है तो वहां भी हम जा रहे हैं तीस अगस्त सरच छोटे छोटे गाहों से लेकर बड़े शेहरों पता है जा रहे हैं अधाना पधि इने कहांगद में कोई साथ एकर मातियांसे बापिस कराई है तो हम तो कहते हैं कि जब आप पे हजारों एकर जमीन आ गई है कन से कन हूँ माफियाओं का और जिन माफियाओं ने जमीन कपजा कर रखी थी उनके नाम भी जन्ता के सामने भीज़ दी जाएं तो शाहिद जाद है अच्छे ही पाफ देगा अग्याजी एक आत्मिता पाइटी जिधायक है तो ने चाली सेकर जमीन कपजा की उसको लेकर प्रेस्पांविन आपके साथ जमीन के जाएं तो पांस साल में सोचो क्या क्या होगा आरोब तो यह लगता था कि समाजवादी लोग उंड़ा है आरोब यह लगता था कि समाजवादी लोग जमीन कपजा कर रहे हैं लेकिन हम जानना चाहते हैं कि जो पांच हजार एकर से जादा आपने घोश्णाबत में और अपने बजट स्पीश में कहा था जिन लोगों ने जमीन कपजा कर रखी थी कम से कम उनके नाम बाहर आ जाए तो बड़ा अच्छा लगेगा हम सरकार के खिलाब नहीं जा रहे हम अपनी बात कहने जा रहे हैं सर बीजेपी के लोगों का कहना है कि आपने जब सरकार में थे तब आपको अयोध्या नहीं याद आई अब आपको जानकारी के लिए आम बता दें लगातार हमारे कारकम चलने कल में उन्नाओ गया था आज आपके बीच में बेठा हूँ साथ तारीको रक्षा बंदर है पंदर तारीको बंदर अगस्त है और बीच में एक छिडिया गावी कारकम है अगर आपको रिमिशन दे दोगे हम छिडिया वाले कारकम में बीच रहे आएंगे क्योंकि हम हर बर्स एक बर्ड फेस्टिवल करते थे तो कहीं अगर दुनिया के किसी हिस्ते में बर्ड फेस्टिवल हो रहा होगा तो हम जरूर जाएंगे तो हमारे कारकम लगातार इसी तरह चलते रहेंगे अभी बर्साथ थी इंतजाम में भी थोड़ी दिक्कत होती है और कारकरता पूरी तरीके से त्यार हो जाए अभी सदस्था ही का कारकम चला थे और हम यह चाहते हैं सदस्था का कारकम चलाया है गाउं गाउं में बड़ी संख्या में नौजमानों को जोड़ा बड़ी संख्या में हर वर्क में लोगों को जोड़ा है यह पहले अपना हम संगठन तो बना ले सदस्था का वियान फूरा तो खड़ ले जब राजने तिक लड़ाई होगी या मैं ये कहता हूँ ये आग लेंड करना की 70% कौन जुडाई ये कहाना मुश्किन होगा